हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Annapurna and welcome to my channel. आज हम बनाएंगे गणेश जी के फेवरेट मोदक, वो भी गेहूं के आटे के साथ बिना फ्राई किए हुए, और उसे हम उन्हीं चीज़ों से बनाएंगे जो इजीली हमारे घर में अवेलेबल होते हैं। ये टेस्टी और माउथ मेल्टिंग मोदक के लिए ना तो मैंने खोवा यूज़ किया है और ना ही कोई ऐसी चीज़ जो हमारे घर में अवेलेबल नहीं होती है। तो आइए देखते हैं ऐसे टेस्टी और गणेश जी के फेवरेट मोदक कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने रखा है एक पैन और उसमें मैंने डाला है एक टीस्पून घी। उसके बाद ये है वन फोर्थ कप डेसिकेटेड कोकोनट, खोबरा खीस। इसको डाल के हमें हल्का एक दो मिनट तक भुनना है धीमी आंच पर, नहीं तो खोबरा जल जाएगा। अब ये भुन गया है, इसको मैं निकाल रही हूँ एक प्लेट में। उसके बाद सेम उसी पैन में मैं डाल रही हूँ घी। ये वन फोर्थ कप घी है तो इसको मैं टू टाइम्स डाल रही हूँ। तो कम्प्लीटली हमें हाफ कप घी का यूज़ करना है। घी की जगह आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक कप गेहूं का आटा। मतलब हमें एक कप गेहूं का आटा लेना है और आधा कप घी लेना है। घी या ऑयल जो भी आपको पसंद हो, पर इसे अगर हम देसी घी में बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा रहेगा। अब आटे को धीमी आंच पर हमें लगातार चलाते हुए भुनना है, तब तक भुनना है जब तक कि गेहूं के आटे से खुशबू नहीं आता है और गेहूं एकदम फुला फुला नहीं बनता है। आगे मैं आपको दिखाऊंगी। अभी मैं धीमी आंच पर इसको अराउंड सात मिनट तक भुनी हूँ। सात मिनट बाद आप देख सकते हैं गेहूं का आटा थोड़ा सा फुला हुआ दिख रहा है, मतलब क्वांटिटी में थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है, हल्का लग रहा है, पर गैस का फ्लेम धीमा ही रखना है। अब ये अच्छे से भुन गया है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दे रही हूँ और इसे मैं निकाल कर ठंडा करूँगी। अभी मैंने एक और पैन रखा है, उसमें मैं डाल रही हूँ दूध। जिस कप से मैंने आटा लिया है उसी कप से मैं दो कप दूध ले रही हूँ। दूध हमें कच्चा नहीं यूज़ करना है, मतलब कच्चे दूध को पहले हमें गर्म कर लेना है, उसके बाद यूज़ करना है। और आटा जितना है उससे दुगना दूध लगेगा। जब तक कि दूध उबलता है हम लोग ड्राई फ्रूट काट लेते हैं और इलायची को थोड़ा कूट लेंगे। अब दूध में बॉईल आया है, उसमें मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ कप शक्कर। शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब शक्कर पिघलते तक मैंने इसको अच्छे से बॉईल कर लिया है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ डेसिकेटेड कोकोनट, खोबरा कीस, जिसे हमने भून लिया था। अब इसको एक बार मिक्स करके मैंने थोड़े से केसर को दूध में भिगो के रख दिया था, वो भी अब मैं इसमें डालूँगी। केसर वाला दूध डालना कम्प्लीटली ऑप्शनल है, बट ये डालने से मोदक का कलर बहुत अच्छा लगेगा। आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो या कोई भी फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं।
अब जो आटा हमने भुन लिया था उसको हम डालेंगे। ये ध्यान रहे, आटा डालते समय गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो उबल के नीचे गिर जाएगा। अब आटा डालने के बाद गैस का फ्लेम हमें एकदम स्लो रखना है और इसे कंटिन्यूसली मिक्स करना है, नहीं तो जो गेहूं का आटा है बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है और उसमें गुठलियाँ बन जाएगी। और ध्यान रहे गैस का फ्लेम लो रहना चाहिए। अब इसे मैं कंटिन्यूसली मिक्स कर रही हूँ। इसे हमें लगातार मिक्स करना है तब तक जब तक कि ये एकदम सूखा नहीं बनता है, मतलब साइड से घी नहीं छूटता है, तब तक इसे हमें पकाना है। इसको पकाने में मुझे चार मिनट लगे हैं, चार से पाँच मिनट। तो इस तरीके से हमें इसे कंटिन्यूसली मिक्स करना है, ये बहुत जल्दी पक जाता है। अब मैंने इसको एकदम अच्छे से मिक्स किया है, तब तक इसे हम पकाएंगे जब तक कि साइड से घी नहीं छूटता है। अगर साइड से घी छूट रहा है मतलब हमारा आटा मोदक के लिए परफेक्टली रेडी है। अदरवाइज़ ये थोड़ा सा चिपचिपा रहेगा और खाते समय हमारे मुंह में चिपक जाएगा अगर इसको हम अच्छे से नहीं पकाएंगे। तो अब आप देख सकते हैं ये अच्छे से एकदम पक गया है, साइड से थोड़ा-थोड़ा घी भी छूट रहा है, मतलब हमारा मोदक के लिए आटा बन के रेडी है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दे रही हूँ। अभी मैंने एक और प्लेट लिया है और मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स को कट कर लिया है। यहाँ पे मैंने बादाम, काजू, पिस्ता यूज़ किया है। आप जो चाहे वो ड्राई फ्रूट यूज़ कर सकते हैं या आप इसमें खोवे का स्टफिंग भी भर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगेगा, खोवे या पनीर का। अभी मैंने इसमें दो टीस्पून खोबरा खीस और एक टीस्पून पिसी हुई शक्कर डाली है ताकि हमारा जो स्टफिंग है वो भी मीठा रहे। अब इसको मिक्स करके मैं रख रही हूँ साइड में। अब हमारा मोदक का जो बैटर है वो रेडी है। इसमें मैं डाल रही हूँ कूटी हुई इलायची। आप इसमें थोड़ा सा जायफल का पाउडर भी डाल सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगेगा। अब इसको अच्छे से मिक्स करके हमें हाथ से आटे को एकदम सॉफ्ट करना है। मतलब जिस तरीके से हम लोग आटे को मिक्स करते हैं रोटी का, उसी तरीके से इसे हमें मिक्स करना है। अगर इन केस इसमें कोई गुठली हो तो वो निकल जाएगी, बट यहाँ पे जो मेरा मोदक का आटा है वो परफेक्टली है, तो मैं इसे ज़्यादा मिक्स नहीं कर रही हूँ। अब इसे मिक्स करके हम साइड में रखेंगे और ये जो आटा है ये पूरी तरीके से ठंडा होना ज़रूरी है, उसके बाद ही मोदक बनाना है। अभी मैंने मोदक बनाने का ये साँचा लिया है, आपके पास जो भी साँचा है आप वो यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसको बंद कर रही हूँ। बंद करने के बाद थोड़ा सा मैं आटा ले रही हूँ। आटा लेकर पहले हमें नीचे इसे अच्छे से लगाना है। पहले इस तरीके से बॉल बना लेना है, फिर डाल के नीचे अच्छे से प्रेस करना है और सांचे के चारों तरफ अच्छे से इस तरीके से दबाना है। इस तरीके से हम लोग दबाएंगे तभी इसमें शेप अच्छा आएगा, डिज़ाइन अच्छा बनेगा। और मैंने सांचे को ग्रीस नहीं किया क्योंकि हमारे आटे में ऑलरेडी घी है, तो ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद थोड़ा सा स्टफिंग लेकर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। जैसे कि मैंने बताया, स्टफिंग में आप जो चाहें वो यूज़ कर सकते हैं अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग। यहाँ पे आप पनीर का, खोवे का, जो भी आपको स्टफिंग करना है आप वो स्टफिंग कर सकते हैं। उसके बाद मैंने थोड़ा सा और आटा लिया है, लेके इस तरीके से मैं ऊपर से इसको लगा के कवर कर रही हूँ। कवर करने के बाद अब हम सांचे को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आप देखिए हमारा मोदक कितना बढ़िया बन के रेडी है। बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही जल्दी। ना ही इसे हमें बनाने में कोई ज़्यादा टाइम लगा है और ना ही कोई इसमें ऐसी चीज़ें हमने यूज़ की है जो हमारे घर में अवेलेबल नहीं होती हैं। अब हमारा मोदक बन के रेडी है। मैं इसको रख रही हूँ प्लेट में। प्लेट में रखने के बाद मैं आपको एक और मोदक बना के दिखा रही हूँ। पहले हमें सांचे को बंद करना है, फिर उसके बाद उसमें डालना है आटा। आटा डालने के बाद जो भी आपको स्टफिंग भरना है वो स्टफिंग आप उसके अंदर डाल देना। डालने के बाद इसे हम फिर से थोड़े से आटे से कवर कर देंगे। बस हमारा मोदक बनके रेडी है। इस तरीके से बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आपके पास जो भी मोदक का सांचा हो, चाहे वो प्लास्टिक का हो, सिलिकॉन का हो या इस तरीके का हो, जो भी हो उसमें आप बना सकते हैं। अब हमारा ये भी मोदक बन गया है, इसे भी मैं रख रही हूँ प्लेट में। अब इसी तरीके से हम बनाते बाकी सारे मोदक। अब हमारे सारे मोदक बन के रेडी है। अब आप भी इस गणेश चतुर्थी ये मोदक ज़रूर बनाइए। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, share और subscribe भी ज़रूर करें। Thank you.